mttv के स्थापना दिवस पर mttv की तमाम टीम को और उसके साथ साथ उनके तमाम दर्शकों को मैं हार्दिक बधाई देना चाहता हूँ। जिस तरीके से देश बहुत तेज़ी के साथ बदल रहा है और मीडिया का स्वरूप भी लगातार बदलता जा रहा है। पहले प्रिंट मीडिया, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और अब सोशल मीडिया की भूमिका जिस तरीके से बहुत तेज़ी के साथ आगे बढ़ रही है, कहीं ना कहीं अहम हो जाता है mttv जैसे जो नवाचार हैं वो इस समाज में किए जाएं। बहुत कम अवधि के अंदर mttv ने अपना जो विस्तार किया है।
मैं MTTV INDIA के दर्शकों को MTTV INDIA के दो साल सफलता से पूर्ण करने के उपलक्ष्य पर हार्दिक बधाई देता हूं और उम्मीद करता हूं कि MTTV INDIA यूं ही सार्वजनिक सरोकारों को लेकर सच की लड़ाई लड़ता रहेगा।
MTTV INDIA के दो साल पूरे होने पर तहे दिल से हार्दिक शुभकामनाएं। वो इसी तरह से न्यूज़ और न्यूज़ पोर्टल की दुनिया में इसी तरह से काम करता रहे, ताज़ा खबरें देता रहे और सभी काम करने वाले कर्मचारियों को हार्दिक शुभकामनाएं। आप एक लंबा अनुभव अपना शेयर करें। धन्यवाद।
mttv को दो साल पूर्ण होने पर मैं अपनी ओर से शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं कि वर्तमान समय में सटीक समाचार देना, जानकारियां देना जो आज की आवश्यकता है निर्भीक रूप से, उसमें mttv ने अपना रोल अदा किया है और निश्चित रूप से इसका लाभ आम जन को भी मिला है। मैं सोचता हूँ यह मिलता रहे और ये टीवी अपनी सफलता अर्जित करता रहे।
मैं अनुज अग्रवाल, तनिष्क अजमेर की तरफ से मैं MTV इंडिया को अपने तनिष्क की तरफ से और तनिष्क की पूरी टीम की तरफ से बहुत बहुत बधाइयाँ देना चाहता हूँ उनके दो साल पूरे होने पर। और ये भी संग में बताना चाहता हूँ जो कि दो वर्ष निकले हैं उनमें MTV इंडिया ने बहुत बढ़िया काम किया है। साथ ही जो अजमेर में समस्याएं थी उन समस्याओं का हल करा है, उन समस्याओं को उठाया है, तो वो बहुत बड़ी बात है। और आने वाले टाइम में जैसा बताया जा रहा है कि राजस्थान लेवल पे भी आ रहे हैं, तो उसके लिए भी अब, अब शुभकामनाएं और बधाइयाँ हमारी तरफ से।
खबरों के लिहाज से भी अगर हम बात करते हैं और सूचनाओं के आदान प्रदान के लिहाज से भी अगर हम बात करते हैं, समाज के बीच में रह कर के समाज की तमाम अच्छाइयों को, तमाम बुराइयों को उजागर करना और साथ ही साथ सामाजिक सरोकार निभाने की जो परंपरा mttv ने शुरू की है, ये इसी तरीके से आगे बढ़ती रहे और इसी निष्पक्षता के साथ में mttv समाज के बीच में समाज की सेवा के लिए मौजूदगी दर्ज कराए। तमाम शुभकामनाओं के साथ हार्दिक आभार।
सबसे पहले तो मैं MTTV इंडिया को और परिवार को बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा कि आपने सफलतापूर्वक अपने दो साल पूरे किए हैं और इन दो सालों में आपने हर उस मुद्दे को छुआ है और बहुत ही अच्छे तरीके से उस पर प्रॉपर न्यूज़ बॉटम लेवल से लेकर टॉप लेवल तक सच्चाई से दिखाई है और सफाई से दिखाई है, तो इसके लिए आप बधाई के पात्र हैं। और जिस तरीके से आपने दो साल लगन से, मेहनत से अजमेर के पब्लिक से रिलेटेड और अलग-अलग मुद्दों को मैंने भी कई बार देखा है, हालांकि समय थोड़ा सा मेरे पास कम रहता है, तो मैंने देखे हैं, मुझे बहुत अच्छे लगे वो कंटेंट। और मेरी ये प्रबल इच्छा है कि और प्रभु से कामना करता हूँ कि आप इसी तरीके से हिम्मत से आगे भी अजमेर के मुद्दों को उठाते रहें और ऐसे आगे बढ़ते रहें, ऐसी मेरी इच्छा है, कामना है। All the best.
मैं doctor Neeru Pathak, principal DPS Ajmer Tabiji और mttv के दो साल पूरे होने पर बहुत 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 बधाई। जैसा mttv जो है हमारे साथ में काफ़ी समय से जुड़ा हुआ है। एनुअल फंक्शन कलत्र द वुमेन पे भी उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है एक वुमेन एम्पावरमेंट का मैसेज पहुंचाने का। Thank you so much.
मेरा नाम कृष्ण गोपाल शर्मा और मेरी तरफ से मैं MTTV चैनल को बहुत बधाई देना चाहता हूँ कि इसने अपने दो साल का जो सफ़र है बहुत ही अच्छा पूरा किया है। और इस चैनल के माध्यम से जो डिजिटलाइजेशन है, जो एक न्यूज़ स्प्रेड हो रही है सब जगह at the same time, it gives us a very awareness. ये जो पब्लिक को एक अवेयर कर रहे हैं ये बहुत ही सराहनीय है और हम चाहते हैं कि आगे भी ये चैनल इसी तरीके से तरक्की करे और हमें हमारे आसपास की और इस पूरे देश की जो भी न्यूज़ है वो हमें समय पर उपलब्ध कराएं, जिससे हम अपने आप को और अपडेट कर पाएँ। धन्यवाद।
आ, मैं Bhanu Pratap Pant M M T T V को बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ उनके दो साल कंप्लीट होने के लिए और आ, आशा करता हूँ कि आप इसी तरह से ग्रो करते रहेंगे और लोगों के दिल में अपने लिए और अच्छी जगह बनाते रहेंगे जो आपने ऑलरेडी बहुत अच्छी बना ली है। Thank you so much.
मैं डॉक्टर धर्मेंद्र दुबे और बहुत ही खुशी से और दिल की गहराइयों से mttv परिवार को पूरी दो साल पूरा होने पे बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाइयाँ देता हूँ। मैं लगातार दो साल से इसका दर्शक रहा हूँ और सारी खबरें देखता हूँ और हमने देखा है कि जिस तरह से सच्चाइयाँ समाज में उजागर कर रहे हैं और जिस तरह से काम कर रहे हैं, इनकी पूरी टीम, मैं इसके लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ mttv परिवार को। मेरी शुभकामनाएं हैं mttv परिवार को, आप इसी तरह आगे बढ़ते रहिए और आगे तरक्की करते रहिए और साथ में जो सच्ची खबरें हैं जिस तरह से आप कर रहे हैं उसी उसमें आप करते रहिए। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
मैं Vinay Patel M T T V को दो साल होने पे बहुत बहुत बधाई देता हूँ। और सबसे बड़ी बात है अजमेर में डिजिटल में अगर बात करें तो पहली टीवी जो है और सोशल मीडिया पे जो न्यूज़ दिखाई जाती है और हर न्यूज़ को तो सोशल मीडिया पर आजकल तो सबसे अधिक लोग देखने वाले हैं। तो आजकल युवा को और बहुत अच्छा है कि ये लोग हर लाइव हर न्यूज़ को दिखाते रहते हैं और युवाओं के लिए बहुत अच्छा है रोज़गार कि हम इससे जुड़ सकते हैं और सारी न्यूज़ को हम करंट में मिलता रहता है और हम इनको बहुत बहुत बधाई देते हैं दो साल पूरे होने पे पूरी टीम को।
MTTV इंडिया के दो साल पूरे होने पर उनकी पूरी टीम को और उनके तमाम दर्शकों को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। और इसी तरह के साथ अजमेर ज़िले की तमाम वो समस्याएं जो राजनीतिक हैं, सामाजिक हैं, अपराध जगत से जुड़ी हुई हैं, उन तमाम सूचनाओं को अजमेर जन तक पहुंचाने का जो जिम्मेदारी के साथ निर्वहन दो साल से MTTV इंडिया टीम कर रही है, वो लगातार इसी तरह से आगे बढ़ाती रहे और डिजिटल प्लेटफॉर्म में अपने आप का एक नया कीर्तिमान जो पिछले दो सालों में MTTV इंडिया की टीम ने स्थापित किया है, अपनी विश्वसनीयता के जरिए, अपनी खबरों में निष्पक्षता के जरिए, वो जो सरोकार है वो लगातार इसी तरह के साथ, इसी शिद्दत के साथ पत्रकारिता के उन तमाम मापदंडों और मूल्यों का बखूबी निर्वहन करते हुए पूरी टीम जो है वो आगे बढ़ती रहे। इन तमाम शुभकामनाओं के साथ एक बार पुनः MTTV इंडिया को दो साल पूरे करने के लिए मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं।
मैं नरेंद्र ज्ञानानी, मायरा फैशन अजमेर से MTTV इंडिया और उनकी पूरी टीम को दो साल पूरे होने की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
मैं नितेश ज्ञानानी मायरा फैशन की तरफ से MTTV इंडिया को दो साल पूरे होने की खुशी में बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। और इन्होंने बहुत अच्छे से दो साल में बहुत बढ़िया बढ़िया काम दिखाते हुए और लोगों को जन जन को उनकी आवाज़ पहुँचाई है।
MTTV इंडिया को दो साल पूर्ण होने पे बहुत बहुत बधाई हो। एंटीमैटर की टीम उनको बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देती है। और जिस तरीके से mttv हमें अजमेर की न्यूज़ देते हैं और लोकतंत्र की जो डिजिटल लाइफ है उसकी भी हमें एकदम न्यूज़ प्रॉपरली मिलती है और पूरी जानकारी के साथ मिलती है, तो इसी तरह चलता रहे और इसी तरह हमें जानकारी मिलती रहे। तो mttv को अगेन बहुत बहुत बधाई हो। एंटीमैटर फिटनेस स्टूडियो से मैं रिज़क दी।
MTTV को दो साल पूर्ण हो चुके हैं। एंटीमेटर जिम की तरफ से उनको बहुत बहुत बधाइयाँ। वो जिस तरीके से कार्य कर रहे हैं आगे भी वैसे ही कार्य करें, हमारी यही शुभकामनाएं हैं।
हेलो, मैं Pankaj Changlani from MD mobile. MTTV India को दो साल पूरे होने पर हार्दिक बधाइयाँ। आज हमारे अजमेर शहर को जिस प्रकार के समाचार प्रेस की ज़रूरत थी वो हमारे MTTV इंडिया ने पूरा किया है। हमारे MTTV के संपादक सुशील पांडे ने कई खतरों का सामना करते हुए, कहीं जोखिम उठाते हुए हर खबर को, हर कोने से कोने, कोने से कोने की खबर को हमारे तक पहुंचाया है, जनता को जागरूक किया है, प्रशासन किस तरह से काम करता है, नहीं करता है, सबको जागरूक किया है। उनके लिए हम बहुत बड़े आभारी हैं। हमारा पूरा अजमेर शहर हमेशा उनका आभारी रहेगा। हम वही चाहेंगे, यही चाहेंगे इनका भविष्य उज्जवल हो और इसी तरह से वो काम करते रहे तो हमारे अजमेर का भविष्य भी उज्जवल होगा।
मैं Girish Kumar Changlani, MD mobile accessories and repairing से MTTV इंडिया को मैं दो साल पूरे होने की शुभकामना देता हूं और MTTV इंडिया जिस तरीके से काम कर रही है, मैं चाहता हूं कि MTTV इंडिया उस तरीके से काम करती रहे।
MTTV को दो साल पूरे होने पर हार्दिक शुभकामनाएं। जिस तरह से जन जन की समस्याओं को ये उठा के प्रशासन तक लेके गए, काफ़ी अच्छा अहम रोल रहा है इनका। और पत्रकार के हिसाब से भी जो है छोटी मोटी समस्या है उन सबको जो है प्रशासन तक इन्होंने पहुंचाया है। और मैं दो साल पूरे होने पर अपनी बहुत बहुत बधाई देता हूँ, शुभकामनाएं देता हूँ। सुनील सिंह राजावत, जिला युवा मोर्चा मंत्री।
हाँ जी, ये MTTV चैनल को जो दो साल पूरे हो चुके हैं उसके लिए मैं बधाई देती हूँ। और ये चैनल समाज का आईना है, मीडिया समाज का आईना होती है, जो खबरें जो अनदेखी होती है वो हमारे सामने आती है। और ये अच्छी खबरें खबरें भी अच्छी देते हैं और समाज को मतलब आगे बढ़ने के लिए सहायक भी है। वर्षा कंवर।
पहले तो मैं MTTV इंडिया की समस्त टीम को बहुत सारी शुभकामनाएँ देती हूँ कि आज सभी चैनल अपने अपने माध्यम से मैं सबकी तारीफ़ करती हूँ, लेकिन MTTV चैनल का जहाँ तक मुझे एक्सपीरियंस है, जहाँ तक मैंने देखा है, हर फील्ड में और हर क्षेत्र में और हर समय पर रेडी रहने वाली ये टीम है इनके पास, जिन्होंने किसी को आज तक मतलब कोई भी कवरेज हो वो सबसे पहले मैं जहाँ तक देखती हूँ या जहाँ तक मैं जुड़ी हुई हूँ, MTTV ने सबसे पहले उसको लोगों के सामने लाने की और सच्चाई को लाने की कोशिश की है हर बार। और इस पूरी टीम वर्क में इन लोगों का इतना अच्छा सपोर्ट रहा है कि कैसा भी हो, आ, किसी भी हर तरह की मतलब एक उनके पास ऐसे निडर निडर टीम है जो हर जगह पे और अपनी एक बहुत ही सक्षम लोग हैं जो अपना पूरा पूरा इस MTTV चैनल पे पूरा रोल निभा रहे हैं ये लोग। और इस बात की मैं इनको बहुत सारी शुभकामनाएं देती हूँ कि ये टीम आगे भी बहुत सारे ऐसे जो भी अच्छी चीज़ें हैं चाहे बुरी चीज़ें हैं सभी हमारे सामने लाके और हम सबको एक मार्गदर्शन भी देती है और हम जुड़े हुए हैं, ये मैं, मुझे इस बात की बहुत ज़्यादा खुशी है और सभी पूरी टीम को एक बार बहुत सारा धन्यवाद।
भैया, मैं MTTV को पहले तो उनके दो वर्ष पूरे होने पर बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा और इन्होंने दो वर्ष में जो काम करके दिखाया है जनता के साथ हाथ से हाथ मिला के, कदमों से कदमों चला के, जब भी जनता की मांग हुई है कि हमारी मांग रखी जाए तो इस चैनल ने भागकर और अपना साथ दिया है। तो मैं तो इस चैनल के सारे परिवार सदस्यों को बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा और अग्रिम जो आने वाले साल है उसमें भी वो इसी प्रकार जनता के साथ बने रहें और तरक्की करें, आगे बढ़ें। और जय हिंद, जय भारत।
MTTV इंडिया ने आज दो साल पूरे कर लिए हैं, बहुत खुशी वाली बात है। और सबसे अच्छी बात है कि इस दो साल के छोटे से पीरियड में MTTV Ajmer में एक बहुत बड़ा चैनल बन गया है और लोगों की ज़बान पे आ गया है। ये अपने आप में बहुत बड़ा अचीवमेंट है MTTV के लिए। MTTV के जो सुशील जी हैं और जो उनकी टीम है वो वाकई में बहुत मेहनत से काम करती हैं और मैं उनके हार्दिक बधाई देना चाहता हूँ और उनके भविष्य की अच्छी शुभकामनाएं देना चाहता हूँ।
MTTV इंडिया को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं उनके दो साल कंप्लीट होने का। और आपके ज़रिए से जो भी हमको न्यूज़ वगैरह मिलती है उसको हमको काफ़ी अपडेट रहते हैं और ख़ास तौर से इस एरिया में जो भी हमारे को खबर हमको टाइम टू टाइम उसकी मिलती रहती है, उसके लिए मैं आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ इस चीज़ के लिए। मेरा नाम चेतन है और मैं डीआरसी है मेरा, डीआरसी फिटनेस सेंटर है मेरा यहाँ पे, और मैं उसकी तरफ से मैं आपको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ।